मैं बनाने जा रही हुं आपा संट शब्स बनाने के लिए ग्वाल्यम मैं लिंदार टो शब्स दै है अचार का मशाल्य में, व्ल d si a fans जाएगा तो गैस को आफ कर देंगे जैसे की दुहा निकलने लगेगा तो इस प्रोसेस से आप अचार बनाएंगे तो बहुत ही जादा बढ़िया और टेश्टी बनेगा और जो कच्छे आम काचार में बना रही हूं वह कच्छी आम काचार बैसा ही कर रहेगा जैसे आपका काचा है यह जो आफ जैसे को लिए थारा रही है तो दो आफ जैसे को आफ भी मसाला बना सकते हैं पर से लोड़ा साय समय देना पड़े तो इस तरी किसे सब रख लेंगे और इसमें डालेंगे तो तेल ठंडा हो चुका है अब इस मसाले में इस तरीके से मिक्स कर देंगे और तेल अपने कॉर्डिंग से ले सकते हैं अभी पहले मैं मसाला भिगो रही हूं तो जब आम कच्छी आम काचार डालने के लिए उसमें जब आम डालेंगे तो तेल बाद में आप ढाल दीजिए कोई प्राब्लम नहीं है अभी क्यों थातory मैं इन Always No इंगे तो इतैंगे नहीं कि अफिल सज्द अब चरू अच्छी से भीग जाएगा तो आप सकते हैं तुह तो जो जो के हैं और इस तरीके से मासाला से फूल गया है अपने कलर भी किना तो आप लगा सकते हैं कि इसमें अचार में मसाले में कितना नमक होगा तो ऐसे कपड़ा लेंगे और मैं अच्छे आम ले लिए हैं एक पैकेट में गाइज दो कलो अमियां कटवा के लाई हूं मैं और इसकी जो गुठलियां होती हैं वो इसको निकाल देंगे और अच्छे स कपड़े से और गुठलियों को निकाल देंगे और तो लीजिए बाप दे सकते हैं कि प्रैसम यह लिए मैं एकदम तो का यही अचार जो है महाराश्टरी अचार है महाराश्ट में गायच इस तरीके से अचार डलता है तो मैं ने तरीके इस तरीके से लेके आई हूं आई के लिए इस प्रोसेस से कचार बनाएंगे तो आपका चार सालों साल चलेगा और खराब भी नहीं होगा और इसका स्वादी बहुत तीक तम यूनिक होगा और बहुत आशानी से आप अचार बना सकते हैं तो यू मैंने चोटे-चोटे पेसिस करवाए थे आप चाहे तो घर मे चलाओंगे और चलाने के बाद आप जिख सकते हैं कि बिल्कुल परकेक्ट मसाला है इक प्रकेट में आप 2 कलो कच्याम डाल सकते हैं। आप चाहे तो अब यू मैंने थोड़ा-थोड़ा कटे डाल रहे हूं तो अब गाइस इसको रखतेंगे दो दिन के लिए ठककर इस च और जिसका अच्छी आमका जो कलर है वी ग्रीन रहेगा सालवर और आपका अचार परफेक्ट रहेगा आप दिख सकते हैं कि जटपट अचार बनकर तयार हो गया है बस आपसे तो तीन दिल लगते हैं अचार टालने के लिए ना आपको प्रॉब्लम है कि मसाला कितना डालना है कॉंटिटी कितनी रखनी है इसमें आप ही अपने बढ़ा सकते हैं और चाहे तो आप इसमें कश्मीजी कलर भी डाल सकते हैं तो इससे भी बहुत अच्छा कलर आएगा तो अगर आप मेरी वीडियो कौन से जगह से देख र में इस चाही का खराबन तो पर अपर शम्मी तो आप इसमें में बाले और आप प्रुफ्लम को था इसमें में जीका के लो जो और रहना कि पाह बोल्याय थाप राप्न धाले उझनिकेल तुम अब जो फलिटे पाप बन सकते हैं ज़िक्ता इसको अश्वेता में फश्कूर तो गैसी आपका चार खराब नहीं होगा और जैसे कच्छे आम आपके हैं और इसमें बिल्कुल प्रफेक्ट ऐसा ही रहेगा कच्छे आम का चार महाराश्ट्री अचारे गाइस न्यू रेसिपी है आप इसमें आप तेल भर सकते हैं जितना अचार है उतना आप तेल तो गैस इसको दो दिन के लिए दूप में भी हलका सा रखना है तो कि इसकी नमी जुए खतम हो जाए और दूप में फिर बात में नहीं रखना है मिलते हैं नहीं आप